हेलो स्टूडेंट स्वागत करता हूँ आप सभी का ओन लाइन युनिवर्शिटी टूर के दसवे एपिसोड में आई होप आप सुब बहुत अच्छे होंगे तो आज हम लोग चर्चा करने हैं महात्मा गांधी अंतराष्टी हिंदी विश्विद्धाले जो की वर्धा यान कौन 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 से कोर्शेश नं시 ती यहां पर यह लेटेड़ बी चल रहे हैं वह हुशन की पर यह लग सकती है मैसी में एकुमेडेशन का फी कितना लगेगा वो सारी चीज़ें यहां पर देख रहे हैं फैसलेटीज क्या-क्या है वो तो हम लोग देखते हैं यहार इनुशिटी में इसमें भी देखेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर प्रेस करके रख करोंगे हैं यहां पर आणे के बाद फिर अगर आपको ही क्लिक करोगे सबसे ऊपर देखोगे प्रवेश ही पंजियन करने के लिए यहां क्लिक करें इनकी website पर लगभख सब कुछ हिंदी में ही लिखा है ठीक है अब यहां पर जैसी आ जाओगे तो नया registration यहां पर कर सकते हो अब यहां पर यह दिख नहीं रहा है ठीक है कुछ दिर पहले यह दिख रहा था अभी पर आएंगे तो यह कुछ ऐसा इनका campus देखता है यह देख सकते हो बहुत सांदार सा campus है इधर देखो यह सब देखो होगे एरिया इधर सहर बसा हुआ है सहर से थोड़ा सा बाहर इधर की ओर यह आपका campus है बहुत हर्याली है ठीक है यह देखने के बाद आपको मन कर रहा होगा चलो देख लेना ठीक है अभी बहुत चारी चीज़े जान लो तब लेना ठीक है तो यह इनको जो है एंडवल एसी द्वारा ग्रेडिंग मिला है एक ठीक है तो इनका एप्लस नहीं है सिर्फ ए है ग्रेडिंग ओके आगे बढ़ते हैं तो यहां पर देख लेते अब लास्ट मे जो है यहां पर जाकर करके आपको यह सुटी समर्थ पर पंजियन कराना होगा और यह रेजिस्ट्रिशन आप कराओगे कैसे तो यह डेट दे दिया इन्होंने कि अंतिमति थी जो है वो 12 अगस्त निर्धारित है ठीक है तो 12 अगस्त इस लास्ट डेट तो सभी लोग जाकर करके यहां पर अपना रेजिस्ट्रिशन करवा सकते हो जिनको भी पढ़ना है पहले देख लो कौन-कौन से कोर्से से अगर आप इलिजबल हो दिन आप डिसाइड कर सकते हो महरास्ट में ठीक है तो जो जा सकते है वही ठीक है देख लेना एक बार और तीन सो रुपय ठीक ह करते हैं तो यहां पर 500 रुपय तो यह अपना देख लो और देर हम लोग स्टार्ट करते हैं तो अभी तक जिनों नहीं करवा है जिनको कराना है जाकर करवा सकते हो कैसे करवाना है वह भी बता दिया आगे बढ़ते हैं अब सबसे पहले कि यूजी में कौन-कौन से कोर्से क्लादे यहां पर चलते हैं तो देख लो सबसे पहली बात कि हैं पर जो है सारे courses लगब लगव यहां पर किया है यह क्या है कि multiple exit entry option होता है इसमें आप जो है एक बार जाओ एक साल पढ़ो फिर बाहर चले जाओ अगर मन कर रहा है तो चले जाओ ठीके मत पढ़ो दूसरे साल दूसरे साल में पढ़ो तो जैसे जैसे आप complete करते जाओगे दो साल पढ़ोगे तब डिप्लोमा तीन साल पढ़ अगर चार साल करोगे तो पीजी आपको एक साल का ही करना होगा तापके पास यहां पर options मिल जाते हैं तो यह चार साल का है तो यह linguistic याने की प्रोग्राम है भासा विज्ञान का ओके तो इसमें सीटी में आपको कौन-कौन सा पेपर आपने अगर आप्ट किया है तो यहां आपर यह पढ़ सकते हैं पर एडमीशन ले सकते हो वह आपका हिंदी लैंवेज लेना होगा और यहां पर टेश्ट फ्रॉम सिक्षन वनी ठीक मतलब लैंग्वेज लेना होगा और थार्ड से आपको यहां पर जन्र टेस्ट तो वही बात है कि 450 पर आपका यहां भी बनने बनेगा तो यह देख लोगा जैनल टेस्ट लेना होगा और साथी साथ हिंदी हिंदी और जन्र टेस्ट ओके और यहां पर अगला है कि चार साल का यह भी है यह आपका लैंग्वेज टेकनोलोजी यानि कि भास अप प्रद्ध्योगी कि इसमें भी आपको यहां पर हिंदी लेना होगा देना आपको इहां पर कम्पिटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन प्रैप्टिस इंदोनों में से या फिर इंजिनिः ग्रफिक्स मैथमेक्स फ्रॉम सेक्टैक्स तो यानी एक डोमेन आपके पास होना चाहिए तो वह डोमेन कोई भी हो सकता है computer science हो सकता है information practices हो सकता है engineering graphics या फिर mathematics इसमें से अगर आपने कोई लिया है तो एक आपका language हो गया एक आपका जो है domain हो गया और एक आपका general test ठीक है अच्छा यहां पर और लिखा है domain यह रहेगा तब भी आपका काम हो जाएगा hindi plus one domain तो इसमें से कोई भी domain maths computer science इसमें से कोई ठीक है और हिंदी या फिर general test आपके पास है तो भी आप यहां पर admission लेसे हो आपके पास options यहां यहां पर हो गया ठीक है कि अगर जनल टेस्ट हिंदी यह तभी और जनल टेस्ट नहीं भी है mathematics है या फिर computer science है engineering graphics है तो भी आप यहां पर ले सकते हो तो एक बार फड़ा-फड़ से हिंदी दोना आपके पास जोना चाहिए माराथी लैंग्वेज में मथ समय आपके पास माराथी होना जाहि क लाठी में पढ़ रखा है ठीक में गायै तो और आपका पास स्टी सी कटिगरी है ताब 45 पर स towel और यहां तो आई होब कि अब जो है अगर मैं नहीं भी बताऊंगा तो आप देख के अपना समझ सकते हो स्क्रीन सोट लेना जिनको भी जरूरत है अगर आप लेना चाहों तो ले सकते हो जैसे फ्रेंच में लेना चाहते हो तो हिंदी लैंग्वेज चल जाएगा ठीक है और फ्रेंच तो फ्रेंच लैंग्वेज तो 12 में मतलब सारे बच्चे नहीं पड़े होंगे ठीक है तहां पड़ेंगे ठीक है अगर बहुत कम लोगों हों तो यहां पर फ्रेंच लैंग्वेज होगा और या फिर अथ्वा दियावा की जंद तो हिंदी और जनिर ट्स्टेश्ट आपका या फिर mathematics में से कोई एक होना चाहिए आपके पास domain management में प्रबंधन में तो अब मैं क्या करता हूं आप एक बार देखते रहो फटाफट से ठीक है यहां पर और लिखावाद देना जन्रल टेस्ट और हिंदी लैंग्वेज बस है आपका तो management में भी ले सकते हो उसके अलाम अ जन्रल टेस्ट आपका काम हो जाएगा sociology है तो हिंदी और sociology और anthropology कोई लिया है तो काम हो जाएगा Sanskrit literature है तो इसमें आप Hindi और आपको Sanskrit लेना होगा political science में Hindi और आपके पास political science होना चाहिए मराठी में आपके पास Hindi और मराठी होना चाहिए ठीक है तो यह अगर आपने opt किया है CVT में तो आप यहां पर admission ले सकते हो तो वही लगबग वही है जैसे psychology है तो यहां पर psychology आपके पास होना चाहिए या फिर जनरल टेस्ट भी है तब भी काम आपका चल जाएगा वही आप आप क्या करो एक-एक बार यहां पर देख लो सबका पढ़ना जरूरी नहीं है एक बार देख लो कि आपका काम यहां पर हो जाएगा चाहो तो आप यहां पर इस टेस्ट भी लेंना सब में होई है निजनरल टेस्ट और डो में दिया हूं दो में होना चाहिए चलो तो यह सब यहां पर यह सारे चलते हैं ठीक है ठांसली ट्रांसलेशन स्टीस फिलोसफी बहुत सारे को से सब्गे जैन स्टेडिव भी होता हिंदू इस्टु में भी तो हिंदी होना चाहिए और लास्ट में जनर टेस्ट तो भी काम चल जाएगा बाद बागी डूमेन रहेगा तो भी काम हो जाएगा और लास्ट में NCT का कोर्स भी हाँ पर चलता है तो NCT ITP जो आपने सुना होगा चार साल का जो होता है वह भी हाँ पर इंटीगेटर प्रण है ओके तो बीए बीए नहीं पर अबलेबल है बीए अबलेबल नहीं है ध्यान देना वीए बीए अबलेबल है टीचे एप्ट टू जनर टेस्ट लैंगवेज वान लैंवेज टू ओना चाहिए और यहां पर थ्री डूमें पर चलता है इंगलिसाए ग्रण हें तो deben लेज सबोगे तो यहां पर है यहां पर है और सब्सक्राइबबल इंपर जो है चार वर्स लिखा हुआ यह क्यों है तीन वर्स ठीक है तो दो वर्स एक वर्स मिनिममम ऐसा क्राइटेरिया कैसे चलता है यह मुझे समझ नहीं आया बट जब आप पढ़ रहे हो या फिर कोई स्टूडेंट वहां पर पढ़ रहा है तो आप जरूर इसे को समझा देना जो सब्सक्राइब है क्यां कि अभी तक हम सुनते आरे वाही कि में अगर करना है तो हमारा दो साल ही कोगा लेकिन यह एक साल का भी है कहीं पर और मैक्सिमुम कहया है कि यह 4 सोंका भी हो सकता है तो यह मुझे समझ में नहीं आया तो थोड़ा सा बताना हलांकि यह उद्ध अच्छा करें तो फी हाँ पर है 13 000 कुछ करके फी हाँ पर दिया गया है तो फी आप देखर हला के है घ्ibi के ओ還 के लिए आपत करें तो हम यहाँ पर यूजी कर लेटे हैं तो यह विट का जो कोर started यह देखो इसनातक यह पात्रत आपके पास अधिक्तम दो वर्स है यह पर मतलब यह बीट जो है बीट सिक्छा इसनातक ठीक है तो दो ऐस मिनिमम और पांच वर्स मैक्सिमम डियूरेशन होता है अब यह मुझे समझ नहीं आया बताना किसी को पता हो तो पर्थम वर्स में अगर करना चाहरे हो तो इसमें जो हैं कि यहां पर पर था मुंढंच पफर रूपय दूती वर्स में 5 रूपय तीटी वर्स में जो है स्थाद बावन्स रूपय है ठीक है वो थ्लुदा चुपा हुगा है तीन हजार तीन हजार सब में फी है और यह गैर संस्थाओं के लिए निर्माड और प्रबंधन में प्रमाड पत्र यह क्या होता है ठीक है यहां पर कि दोहजार रुपए हाँ पर इनका फी है दो यह सब हमने था रभ खमी के बारें बात लिया अब आजाते हैätzlich ऊपर तो फैसलीटीज में बताया जा रहाएका आपके पास तो आप जाकर कोहां पर दवा भी करा सकते हो अगर कोई परशानी हुई तो आगे बढ़ते हैं लाइबरेरी की बारे में तो लाइबरी तो बहुत सांधार है इसका ठीक है महा पंडित राहुल सांकृत्यायन केंद्रिय पुस्तकाले इसका नाम है ठीक है लाइबरेरी यहां पर चाहे तो कोई दिक्कत है ने लाइबरेरी में आप जाकर करके पढ़ाई लिखाई कर सकते हो इस पोर्स पेसिलिटीज हमने यहां पर लगाए नहीं इस पोर्स में वही सारी चीजे है जो लोग अभी एपीसोड सारे देख रहे हो आप तूसमें आपने देखा होगा और फैसलिटे क्योंकि इस आपने का नाम कम से कम पता हो थो आप सबसे पहले लोग एक अंतरश्ट्य शात्रवास भी है तो जो बाहर से लोग हिंदी पढ़ने आते वह इंडिया में हिंदी पढ़ने आते जिनको हिंदी सीखनी हुत तो यहां पर आते हैं तो यह इनके बिर्सा मुंडा भगत सिंग सुखदेव चात्रवास राजगुरु चात्रवास चंद्रसिखर राजाद चात्रवास ठीक है तो कितने होगा एक दो तीन चार पांच छे चात्रवास आपके बॉइच के लिए और यहां पर देखो दो चात्रवास जो है लक्षी भाई केलकर औ तो गर्ष के लिए दो और बोज के लिए यहाँ पर 6 चात्रवास यहां पर है और एक आपका इंट्रनेशनल चात्रवास आ आप देख लेते हैं फी के बारे में अगर आप यूजी या फिर पीजी ऐडनें लेतो हैं पर तो हला कि हम क्योंकि यूजी के बारें बात करें तो यूजी लेखा हुगा है वोट पीजी में भी सेम फी रहता है तो रूम रेंट आपको यहां पर लग जाएगा होस्टल का होस्टल में जब एकोमेडेशन देखो यहां पर रहोगे बेड मिल जाएगा ठीक है तो रहने का जो खर्चा होता है वो पर मंथ आपको 900 रुपे हां होता है तो मांथली इनके साइट पर लिखा हुआ कि मांथली जो है वह एकसुपचास रुपे लगेगा ठीक है तो हमने जोड दिया इसको छे महीने का तो पंदर चेका नबे क्योंकि मत्री चार्ज किया जाता है मतलब एक मन्त सरी मंत हमने लिग दिया है हाफ है यह मन्त हम ठीक है इसको आपने छे साल में अच्छे महीने में कनवर्ट कर दिया था तो पंद्रह चका नब्वे नौस रुपए आपको छे मंत में लगेगा तो साल का देखोगे तो नौदुना अठारास रुपए लगेगा यह रहने का रूम रेंट है ठीक है तो अठारासो पर इनम हो होता है लेकिन पिछले में हमने a mean के बारें बाद किया था वहां पर फीट यहां पर यहां पर यह वह शालियो बीदेख लिए ठीक है तो लबब सारी चीजे हमारे घभर हो गई हैं और हमने यह भी बता दिया कि 12 अगस तक आपको रिजिटेशन का लाग डेट है तो सभी ल वालो और मतलब अच्छा यह है Central University है बहुत बढ़िया है ठीक है तो आप अगर चाहते हैं आपर पढ़ना तो जा करके पढ़ सकते हो और नहीं बात कि अगर कर दोजी्वटी के लिए ठीक है याफिर एंटसीन के लिए या फिर पीजी के लिए हसी के लिए ले को सकते हो हमारे लंच हो है कर लाइन प्राइब в् profess only ones सांदार तरीके से 220 जाने तो मतलब औरतीव है आप हमारे हाँ जोईन करके जो है तैयारी कर सकते हो फी के बारे मताया गया 40% अभी डिसकाउंट चल रहा है यह पीजी में यह सारे कोर्सेस आपको देखने को मिल जाएंगे हाँ पर तो और कोई समस्य हो तो इस नंबर पर जरू कॉल करके बात कर लिजेगा ओके तो यह हम करते ह्ला जो है को सी इन्युट्री को अगरों किया जाए ठीकए पॉल यह और यह यह जो मात्मा गंडी अंतराश्टी पार बात करेंगे तब तकals दिया रहे हैं और ऐसे ही प्यार बरसाई मिलते हैं एक से